श्री राधे राधे। भक्तों, बहुत भाग्यशाली होते हैं वो साधक जिनके अंदर श्रद्धा का पवित्र धन होता है। उनको कहीं भी संदेह नहीं होता, भ्रम नहीं होता और भटकते नहीं वो लोग। और जिनके अंदर श्रद्धा की कमजोरी होती है वो कभी यहाँ कभी वहाँ कभी यहाँ कभी वहाँ, कभी इस मजहब में, इस धर्म में, इस कार्य में, अलग अलग, उनका कहीं भी टिकाव नहीं होता है। ऐसे जो चंचल प्रकृति के लोग होते हैं जिनमें टिकाव होता ही नहीं, साधना करना मुश्किल होता है, विश्वास नहीं होता किसी देवी देवता में उनको। उन लोगों को यदि कभी महान सिद्ध पुरुष की कृपा हो जाए तभी टिक पाते हैं, तभी किसी साधना में स्थिरता से लग पाते हैं, तभी जीवन में सात्विकता होती है। अर्थात चमत्कार से ही सुधार उनके अंदर आता है। और ये चमत्कार तो किसी महान पुरुष के ही द्वारा संभव हो सकते हैं। बाबा नीम करोरी ऐसे ही अद्भुत चमत्कारी सिद्ध पुरुष थे। पौराणिक लीलाओं में तो भक्तजन विश्वास कर लेते हैं, लेकिन जो भक्त नहीं है वो पौराणिक कथाओं में भी विश्वास नहीं करता। लेकिन अपनी आंखों के सामने कुछ हो तब विश्वास करते हैं। और बीसवीं शताब्दी में हर समय होने वाली बाबा की लीलाएं पौराणिक लीलाओं की सत्यता पर विश्वास दिलाती हैं। कौशल्या जी को राम जी दो स्थानों में दिखलाई पड़ते हैं एक साथ। मानस में लिखा हुआ ना, यहाँ वहाँ दो बालक देखा। तो जैसे इसी बात को दृढ़ कराने के लिए ही सरदार रणजीत सिंह उत्तर प्रदेश परिवहन के चालक को प्रथम दर्शन के बाद ही चलती बस से वे स्थान स्थान पर पैदल जाते दिखाई दिए। नीम करोली बाबा सभी देवी देवताओं के वाहन बताए गए हैं, पर बाबा अपने भक्त की पुकार पर बिना किसी वाहन के ही तुरंत उपस्थित हो जाते थे। राम जी के करस्पर्श से सुग्रीव का शारीरिक क्लेश दूर हुआ। ये भक्त लोगों को तो सहज समझ में आ जाता है, लेकिन अभक्त लोग कहते हैं अरे ऐसे कैसे हो जाएगा।
पर बाबा अपनी कृपा के द्वारा ये सिद्ध कर देते थे। असाध्य रोगों से भी छुटकारा दिला देते थे, कष्टों को दूर कर देते थे। भारत के संत महात्माओं में जो जो निजी विलक्षणताएं दिखाई दी, वे सभी सामूहिक रूप से जैसे नीब करोली बाबा के अंदर विराजमान थी। और इनके अतिरिक्त अन्य विशेषताओं की भी जहाँ मानवीय बुद्धि कल्पना भी नहीं कर सकती, वो भी कभी-कभी बाबा के अंदर दिखलाई पड़ जाती थी। सभी प्रकार की स्थिति और परिस्थिति की सृष्टि बाबा कर देते थे, फिर नियंत्रण भी कर देते थे। वे अप्रत्यक्ष रूप से लोगों को कहीं भी हों प्रेरित करते थे। इस प्रकार कुछ न कुछ लीला उनकी होती थी। उनकी सर्वज्ञता, सर्वव्यापकता और सर्वशक्तिमत्ता के विचित्र चरित्र देखने को मिलते थे। एक बार स्वामी करपात्री जी महाराज ने पंडित शंकर प्रसाद व्यास जी, जो बनारस के थे, उनसे बाबा का परिचय देते हुए कहा कि इस कलिकाल में अनेक विद्वान संत हुए और हैं, पर नीब करोली बाबा जैसा सिद्ध संत नहीं। तो श्री शिवानंद आश्रम के अध्यक्ष स्वामी चिदानंद जी महाराज बाबा को कहते थे लाइट ऑफ लाइट्स और पावर ऑफ पावर्स। ऐसे महान लोग बाबा की शक्तियों से परिचित थे। इन्हें परम योगी, संत शिरोमणि आदि जो भी कहें वे निस्संदेह रूप से अवतरित साक्षात भगवती शक्ति थे। अनंत श्री विभूषित बाबा में लोगों को अपने अपने इष्टदेव के दर्शन हो जाते थे। किसी ने शिव रूप में दर्शन कर लिया तो अचेत हो गया, जैसे मैंने आपको सुनाया था पहले। कोई राम रूप का दर्शन करके मस्त हो जाता था, कोई दुर्गा रूप का दर्शन प्राप्त कर लेता था, कोई उनके विशाल काया को बाल गोपाल के रूप में भी देख लेता था, और कोई hanumanji के रूप में उनको देखता था। कोई तो डर भी जाते थे और कोई आनंदित हो जाते थे। किसी को उनकी मानवीय देह अपने अविश्वास से भ्रमित कर देती और वो उनके विषय में अनुचित धारणा भी बना लेता। वास्तव में जैसे को तैसा दिखाई पड़ते थे। बाबा अपने को किसी भी रूप में व्यक्त कर सकते थे। इस कारण वे क्या थे और क्या नहीं, यह कह पाना लोगों को मुश्किल पड़ जाता था।
अपने शरीर को शांत करके दिखलाना भी और जन दृष्टि से अपने को ओझल करना भी उनके लिए संभव था। और उनके साथ रहने वालों को यही प्रतीत होता था कि बाबा कोई देवता है। बाबा अपने भगवत स्वरूप को अर्थात दैवी शक्ति को भी छिपा कर रखते थे। और यद्यपि श्रद्धावान के लिए तो अलौकिकता प्रकट हो जाती थी, पर सामान्य लोगों को नहीं ऐसा लगता था। बाबा की विशेषता थी कि अपनी महानता को नहीं जल्दी बताते थे। जन समुदाय के बीच रहते हुए स्वयं को छिपा के रखते थे। और भक्तों, अकबरपुर जहाँ बाबा का जन्म हुआ था, अकबरपुर गांव आगरा के निकट, और नीम करोली गांव जहाँ उन्होंने तप किया था फर्रुखाबाद के पास, ये महाराज लीला स्थली बने रहे बाबा के। सुंदर सुंदर मंदिर hanumanji के विशेष रूप से बनवाए। और उस समय तो लोग ये जान ही नहीं पाए कि ये कोई ऐसे दैवी शक्ति वाले हैं। बस लोग यही कहते थे लक्ष्मण दास या कोई लक्ष्मी नारायण शर्मा कहता कि वो उस गांव के हैं और बाबा हो गए हैं और काम hanumanji का करते रहते। बाद में लोग समझ पाए कि तो बहुत सिद्ध पुरुष हैं। वैष्णव मत में दीक्षित हुए थे बाबा, मैं आपको बता चुका हूँ। लक्ष्मण दास नाम उनका गुजरात में पड़ा था, लेकिन वो अपने को ऐसे रखते थे कि उनको जान पाना ही संभव नहीं था कि किस संप्रदाय के दीक्षित हैं। और मनुष्यों के लिए, जो श्रद्धावान मनुष्य हैं, उनके लिए सहज सुलभ थे। अश्रद्धालुओं के लिए वह अपने को छिपा के रखते थे। स्वार्थी दर्शकों का विश्वास जल्दी से भी अपने अंदर, उनके अंदर होने नहीं देते थे। और जो श्रद्धावान होते थे उनके अंदर तुरंत विश्वास हो जाता था। जहाँ कहीं भी उनकी लीला प्रकट होती, लोग उनके पीछे लग जाते थे।
और भक्तों, सच्चे साधकों के लिए कृपा पूर्ण मार्गदर्शन भी करते थे। बाबा का कार्य सामूहिक न होकर पृथक पृथक व्यक्तियों के लिए पृथक पृथक होता था। एक समय में ही अनक अलग अलग प्रकार से लोगों को अनुभव होते थे। वो अपने को सामान्य व्यक्ति के रूप में प्रस्तुत करने के लिए उन्होंने अपने को सामान्य मनुष्य जैसा भी रखा था। ऐसी लीलाएं बाबा कर देते थे कि भक्त लोग समझ पाते थे कि बाबा अहंकार शून्य है। सामान्य लोगों को समझ में नहीं आता था। सड़क के नियमों का उल्लंघन होने पर भी कभी उनको कोई सिपाही कुछ नहीं बोलता था। और कोई कोई ऐसे भी मिल जाते थे, अशिष्ट आप कह सकते हैं उनको, कि वो बाबा को गाली देने लग जाते थे, कोई मार भी लगा देते थे और बाबा चुपचाप सहन कर लेते थे उसकी गाली को, उसकी मार को, उसके द्वारा किए गए अपमान को सहन कर लेते थे बाबा, कुछ नहीं बोलते थे, कोई बाह्य आडंबर नहीं रखते थे। यहाँ तक कि महाराज संप्रदाय के चिन्ह भी नहीं धारण करते थे बाबा, जैसे जनेऊ या गले में माला या तिलक, ये सब ऐसा कुछ नहीं था कि आप समझ सके कि कौन संप्रदाय के संत हैं। और कोई आता था बाबा से कुछ पूछता था, वो कहते थे बाबा बाबा कुछ नहीं है, अरे hanumanji के दर्शन करो, यहाँ कौन बाबा है। और कभी बालकों की भांति सामान्य बात की रट लगाए रहते थे और छोटे बच्चों की तरह से छोटे बच्चों में घुल मिल जाते थे। और भक्तों, कभी ऐसे गुमसुम पड़े रहते, कंबल ओढ़े, कि बिल्कुल हिलते डुलते ही नहीं थे। और सम्मान की तो कोई अभिलाषा ही उनको कभी नहीं हुई। जिसको जो बोलना है कहना है बोलते जाते थे, कहते जाते थे। कोई कोई तो निरादर भी कर देते थे बाबा का।
और बाबा उसको भी कुछ नहीं बोलते थे। बनावटी क्रोध कभी कभी प्रकट होता था, डांट डपट करके कल्याण करते थे। और बाबा के अंदर काम विकार बिल्कुल भी नहीं था। कितनी भी स्त्रियां, कन्याएं बाबा के सामने आए जाएं, उनकी दृष्टि में कभी दोष नहीं होता था। और ये बोल देते थे किसी किसी, तुम दो दो बच्चों से, चार बच्चों से परेशान हो, हमारे तो इतने बच्चे हैं। तो सबको बच्चा मान करके देखते थे। और माताओं को कभी भी ऐसा अनुभव नहीं हुआ कि बाबा हमको अपने परिवार का नहीं मानते, सबको अपने परिवार का मानते थे। करुणा और कृपा के अवतार थे। बाबा चलते चलते अनजान लोगों को भी नाम लेकर के ऐसे पुकारने लग जाते थे जैसे बहुत दिनों से परिचित हैं, अनजान अज्ञात जगह पर भी। और वसुधैव कुटुंबकम की भावना थी बाबा की। कहीं भी हों सबको जैसे अपने परिवार का ही मानते थे। एक तरह से जगत पिता उनको लोग मानते थे भैया। सबको अपना मान करके सभी के दुख दर्द दूर करते रहते थे। क्षमाशीलता के तो मूर्तिमान स्वरूप थे बाबा। दीनहीन उन्हें बहुत प्रिय थे। दीनहीन, अनाथ, अनपढ़ लोगों को बाबा बिल्कुल अपना बना के रखते थे। नितांत निर्भय, दैहिक, दैविक, भौतिक हर प्रकार से निर्भयता प्राप्त थी। कहीं भी जंगल में, सोने जंगलों में आनंद से रात बिता देते, उनको किसी प्रकार की आवश्यकता ही नहीं महसूस होती थी। और कहते थे हमारा इस जन्म में उन्हीं लोगों से संयोग होता है जिनसे हमारा संबंध किसी न किसी रूप में पूर्व जन्म में भी रहा।
अर्थात उनको पूर्व जन्म का ज्ञान था, अपना ही नहीं दूसरों का भी। और चमत्कारिक शक्ति ऐसी थी कि किसी दीन दुखी परेशान को एक सेकंड में जितना चाहते थे उतना धन अपने हाथ से दे देते थे। कहाँ से प्रकट हो जाता था नोट रिजर्व बैंक का उनके हाथ में, जबकि रखते नहीं थे, लेकिन किसी को देना है तो तुरंत उनके हाथ में दिखलाई पड़ता था। परोपकार का स्वभाव था। याचक नहीं थे, मांगते नहीं थे, देते रहते थे। और मंदिरों का निर्माण, भंडारे, निर्धन लोगों की सहायता करते भी थे और करवाते भी थे भक्तों से। उनको देख करके कोई समझ नहीं सकता था, जैसे वो लेटे हुए दिखलाई पड़ रहे हैं, आंखें बंद हैं, पर महाराज उस अवस्था में उस जगह पर हैं और कहीं जगह पर हैं, ये कोई जल्दी जान नहीं सकता था। जिसको जिसके ऊपर कृपा करे वही जान पाता था। रात दिन विचरण करते हुए बाबा थकते नहीं थे। और भक्तों, बाबा ने बचपन में ही घर छोड़ दिया था ना, इसलिए उनको पढ़ाई लिखाई तो नहीं हुई थी, लेकिन ज्ञान उनको अपार था, असीमित ज्ञान था। और ऐसा लगता था जैसे सब देवी देवता उनके अंदर वास करते हैं। जो जो बड़े महान महान सिद्ध पुरुष हुए हैं, वह उनकी स्थिति सहज थी। शाब्दिक ज्ञान भले नहीं आप कर सकते हैं, लेकिन वो यथार्थ का ज्ञान उनके अंदर रहता था। वो कहते थे हम शिष्य नहीं बनाते हैं, भक्त बनाते हैं। दीक्षा तो नहीं देते थे, लेकिन मार्गदर्शन कर देते थे बाबा। ऐसा लगता था जैसे बाबा भक्त हृदय के ईश्वर स्वरूप थे। भले ईश्वर नहीं थे, hanumanji तो लोग मानते थे उनको। कोई देवी देवता कुछ भी मानता तो कोई भगवान ही मानता था। वो कहते थे दुनिया में हूँ, दुनिया का तलबदार नहीं, बाजार से गुजरा हूँ पर खरीदार नहीं। सर्वज्ञता प्रकट होती थी उनकी, सर्वव्यापकता प्रकट होती थी, सर्व सामर्थ्य उनका दिखलाई पड़ता था। लीला से भरे हुए थे, कृपालुता से भरे हुए थे।
और भक्तों, बाबा ने अपने जीवन के पूर्वार्ध में अनेक कष्ट साध्य तप किए। ग्राम बबानिया गुजरात में तालाब में रहकर और ग्राम नीम करोरी में भूमि के अंदर गुफा में बैठकर तप किया। पर जनसाधारण के लिए जीवन के उच्चतम लक्ष्य की प्राप्ति हेतु उन्होंने कष्टप्रद साधना को महत्व नहीं दिया। अपने लिए तो किया, दूसरों को कष्ट कष्ट साध्य साधना नहीं बताते थे। प्राणी मात्र की सेवा निरंतर ईश्वर स्मरण से बढ़कर कोई सुगम साधन नहीं मानते थे। आश्रमों से सेवा भाव और मंदिरों से ईश्वर स्मरण की प्रवृत्ति का पैदा होना स्वाभाविक है। संभवतः ऐसे सुसंस्कारों को जागृत करने के लिए ही अनेकानेक स्थानों पर सुंदर, स्वच्छ और शांतिपूर्ण आश्रम और भव्य मंदिरों का निर्माण किया बाबा ने। उनको ये विश्वास था कि ये आश्रम, ये मंदिर लोगों को जागृत करने के लिए बहुत सहायक बनेंगे, इसलिए बहुत आश्रम, बहुत से मंदिर बाबा ने बनवाए। बबानिया गुजरात में जब बाबा थे तो वहाँ बहुत सुंदर मंदिर बना करके लोगों को कीर्तन में लगा दिया। यदि बाबा हर जगह हनुमान जी का मंदिर बनाते थे, लेकिन ये कहा जा सकता है कि सर्वप्रथम हनुमान जी की प्रतिष्ठा बाबा ने मौरवी से लगभग 40 किलोमीटर दूर गुजरात में बबानिया में सर्वप्रथम किया था हनुमान जी की प्रतिष्ठा। श्री रामाबाई आश्रम के पास एक तालाब में साधना किया करते थे और भक्तों, श्री हनुमान जी के श्री विग्रह को पहले तो खुले में ही स्थापित किया था। सन 1916 में देश भ्रमण करते हैं तो उत्तर भारत में आए तो कालांतर में वहाँ पास में श्रीमद रामचंद्र श्वेतांबर जैन आश्रम के एक सदस्य ने इस श्री विग्रह के लिए संभवतः महाराज जी की प्रेरणा से एक छोटा सा मंदिर बनवा दिया। आज भी वो विराजमान दर्शन दे रहे हैं सबको। बाद में तो फिर बड़े बड़े मंदिर, भव्य, बड़े सुंदर, और हनुमान जी के मंदिर के साथ साथ नाम कीर्तन, राम नाम लेखन, राम नाम का कीर्तन बाबा ये चालू कर दिए थे। और नीब करोरी गांव जो मैंने फर्रुखाबाद के पास आपको बताया, वो बबानिया से आने के बाद फर्रुखाबाद ज़िले में नीम करोली ग्राम पहुँचे थे और भक्तों वहाँ ज़मीन के नीचे गुफा बनाई थी, तपश्चर्या करते थे। और फिर भक्तों हनुमान जी का श्री विग्रह विराजमान किया, सुंदर हनुमान जी का मंदिर बना करके धनाढ्य परिवारों से कहा कि तुम सेवा करो यहाँ, और गरीब लोगों से कहा कि तुम नाम कीर्तन करो, जप करो, लेखन करो, हनुमान जी की कृपा होगी, सारे संकट तुम्हारे दूर हो जाएंगे। महाराज जो जिस प्रकार की आवश्यकता युक्त दिखलाई पड़ता था, बाबा उसी की आवश्यकता की पूर्ति कर देते थे और हनुमान जी को माध्यम बनाते थे। श्रद्धा हनुमान जी के प्रति लोगों की जागृत करते थे। वहाँ बाबा ने दिखलाया किसी के यहाँ आग लगी है तो बस एक क्षण में बुझा दिया, जो चीज़ नष्ट हुआ उसको फिर दिला दिया, पानी नहीं है तो कुआं बनवा दिया, संतान नहीं है तो वो भी आशीर्वाद दे दिया। हनुमान जी के माध्यम से ये सब दिखाते थे बाबा, कराते थे। और मार्च 1934 में इस मंदिर की प्रतिष्ठा में महाराज जी ने एक बहुत बड़ा आयोजन किया नीम करोली में, नीम करोली गांव फर्रुखाबाद के पास। निरंतर 30 दिन तक घी की आहुति पड़ती रही। महाराज सैकड़ों मन घी लग गया, 30,000 आदमियों का भंडारा हुआ। तभी से वहाँ मेला लगने लगा और जिला अधिकारी को उसका प्रबंध संभालना पड़ा, इतनी जनता आती थी। बाबा ने बहुत प्यार से लोगों को सेवा में लगाया और बहुत शांतिपूर्वक कीर्तन में, भक्ति में लगाते थे सबको। सन 1935 के बाद महाराज जी भ्रमण करते करते जब नैनीताल पहुँचे तो नैनीताल से 2 किलोमीटर दूर उसके प्राकृतिक द्वार पर स्थित मनोरा पर्वत पर अधिकतर रहते थे और उन्होंने इस पर्वत को ही अपनाया। मनोरा का ये पर्वत पहले कच्चा था पूरा, बहुत बजरी, बहुत चट्टान कम थी, बजरी ज़्यादा थी, भुरभुरा समझिए आप। तो निर्माण वहाँ कुछ नहीं हो पाता था।
तो बाबा ने हनुमान जी का मंदिर फिर भी बना दिया और नाम जप, कीर्तन, नाम लेखन ये बाबा का चलता रहता था। पहले तो हनुमान जी की छोटी मूर्ति थी वहाँ, बाद में विशाल मंदिर स्थापित हुआ। रामायण और हनुमान चालीसा के सैकड़ों अखंड पाठ करवाए। वर्षों अखंड कीर्तन होता रहा, जिससे वहाँ का भूभाग चतुर्दिक वातावरण पावन हो गया और कीर्तन से इतनी जागृति हुई कि लोग भक्त हो गए। जनता को भगवान राम जी की भक्ति में लगाने की लीलाएं होती थी बाबा की। हनुमान जी का विग्रह फिर सात फुट ऊंचा लाया गया और माखन नामक एक कारीगर ने हनुमानगढ़ में ही बनाया था। हनुमान जी का मुखमंडल बनाने में उसको बहुत प्रयत्न करने पर भी सफलता नहीं मिलती थी, निराश हो जाता था। फिर बाबा के ही आशीर्वाद से सफलता मिली और बहुत से देवी देवताओं का भी स्वरूप वहाँ विराजमान किया गया। गणपति जी, पार्वती माता, कार्तिकेय और श्री सीताराम जी का मंदिर बहुत सुंदर बनाया गया। कोई उत्सव होना था भक्तों तो इंतजाम कुछ नहीं था, सब लोग चिंतित थे। बाबा हंस रहे थे। प्रातः तीन बजे ही एक ट्रक सड़क पर आकर रुका और उसमें बर्तन, आटा, घी, लकड़ी, भंडारे की सारी सामग्री भरी पड़ी थी। वर्षा भी शांत हो गई और कुछ नेपाली लोग, पहाड़ी लोग आए और सारा कार्य शुरू कर दिए अपने आप। और महाराज सब कुछ संपन्न हो जाने के बाद बाद में बारिश हुई। उतनी देर तक बाबा ने बारिश रोक रखी थी। बस बाबा बोलते थे, पवन तनय बोल बल पवन समाना। बस ये जहाँ बोलते तहाँ शीघ्र ही बादल छटे और भगवान के नाम कीर्तन, भंडारा, इनकी सब बाधाओं को बाबा क्षण में दूर कर देते थे। जहाँ सड़कें नहीं थी वहाँ बाबा की लीला से सड़कें बन गई पहाड़ के ऊपर। और कभी-कभी तो सब लोग चिंतित हो जाते थे तो डांटते हुए बाबा बड़े प्यार से डांटते थे। वो कहते अरे देखो ना जा करके उधर जाके देखा गोदाम और सब तमाम देसी घी के टिन भरे पड़े और भंडारा चालू हो गया। फिर ऐसी विचित्र लीलाएं बाबा किया करते थे।
उनकी लीलाओं के विषय में आगे मैं आपको फिर सुनाऊंगा। आज महाराज जी को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।